Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइज आज की इस वीडियो में हम कैलकुलेशन सीखेंगे median की। median का कंसेप्ट सबसे पहले तो गाइज median का मतलब क्या होता है? median का मतलब होता है मिड वैल्यू। क्या मतलब होता है इसका? मिड वैल्यू, यानी कि आपके सामने सीरीज जो होगी उसको आपका median मिड वैल्यू निकालनी है, उसको median कहते हैं। अब आपको पता है ना स्टैट्स में कितने टाइप की सीरीज होती है? तीन टाइप की, इंडिविजुअल सीरीज, डिस्क्रीट और continuous series. इंडिविजुअल सीरीज जिसमें x यानी कि कोई भी हाइट हो सकती है, मार्क्स हो सकते हैं, एज हो सकती है, एनी आइटम्स कुछ भी हो सकता है। लेकिन डिस्क्रीट होती है जिसमें x के साथ उसकी फ्रिक्वेंसी भी होती है, यानी कि फोर फीट हाइट के आठ लोग हैं, सिक्स फीट हाइट के टू लोग हैं, तो उसकी फ्रिक्वेंसी है, यानी कि वो नंबर रिपीट हो रहे थे इसलिए हमने उसकी फ्रिक्वेंसी बना दी। continuous series कौन सी होती है जिसमें हमें x कुछ ऐसा गिवन होता है कंटिन्यू बेसिस पर zero to ten, ten to twenty और उसके अगेंस्ट उसकी फ्रीक्वेंसी होती है। तो अब इस सीरीज में गाइस हम उनके मीड, median यानी कि मिड वैल्यू निकालना सीखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले, सबसे पहले median को पोजिशनल एवरेज कहा जाता है। ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि median में हम सबसे पहले जो गाइस कंसीडर करते हैं वो करते हैं कि हमारी जितने भी नंबर है उसमें उनकी मिड वैल्यू कौन सी है, यानी कि पोजीशन वाइज। अगर कोई बंदा फर्स्ट है, सेकंड रैंक पर है, थर्ड पे है, फोर्थ पे है, फिफ्थ पे है, तो इसमें मिड वैल्यू होगी क्या? जो थर्ड रैंक पर है, यानी कि जो सबसे बीच में नंबर आ रहा है। तो इसके लिए हमें सबसे पहला रूल जो होता है असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अपनी सीरीज को कन्वर्ट करना, क्योंकि हमें अक्सर जो सीरीज गिवन होती है वो शफल गिवन होती है। लाइक like आपको x की वैल्यू हो सकता है वो कुछ इस तरीके की दे, दो पाँच चार तीन एक, ठीक है। अब इसमें अगर आप देखोगे तो मिड वैल्यू आप बोलोगे अरे चार है, बट एक्चुअल में चार नहीं है। हमें इसे अरेंज करना है असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में। लाइक वन टू थ्री जो नंबर है उन्हें हमने अरेंज किया। अब अगर आप देखोगे तो मिड वैल्यू आ जाएगी तीन, या फिर आप अरेंज कर सकते हो पाँच चार तीन दो एक। तो जो मिड वैल्यू होगी वो होगी हमारा, वो होगा हमारा median, ठीक है। लेकिन हमें ये ऐसे नहीं निकालना होता, इसके लिए फॉर्मूला लगता है। median को हम एम ई से डिनोट करते हैं और फॉर्मूला होता है इसका n plus one divided by two th item. बहुत छोटा सा और सिंपल सा फॉर्मूला है। एन बोले तो नंबर ऑफ आइटम्स, प्लस वन तो वन का मतलब आपको पता है, उसे टू से डिवाइड करना है और जो टर्म आएगी उसको इसमें ढूंढना है। अब जैसे कि यहाँ पे पाँच टर्म्स हैं तो five plus one divided by two eighth item, तो फाइव प्लस वन हो गया six divided by two eighth item, तो थर्ड आइटम, तो थर्ड आइटम क्या है गाइस, ऑलरेडी थ्री है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने निकाला। अगर यही सीरीज गाइस कुछ इस तरीके से गिवन होती, लाइक अभी तो नंबर थर्ड ही था, ऐसे four five six seven eight, तो भी हमारा आंसर क्या आता, third item one two three four five, N की जगह हम फाइव लिखते हैं, five plus one divided by two, six divided by two, third item, तो हमारा median क्या आता, सिक्स आता, ठीक है। अब ये तो बहुत आसानी से रिकॉग्नाइज हो गया, लेकिन अगर गाइज ऐसा हो कि ये जो नंबर्स हैं four five six seven eight nine तक होता, यानी कि यहाँ पर एन अभी तक ऑड नंबर आ रहा था, ऑड नंबर प्लस वन करके इवन बन रहा था जो टू से इजीली डिवाइड हो जाता है। लेकिन अगर यहाँ पर अभी छः हम लिख दे, सिक्स नंबर ऑफ आइटम्स, अब हमारे कितने हो गए गाइस, सिक्स हो गए, one two three four five six लिख दिया सिक्स। अब यहाँ पर हमारा क्वेश्चन चेंज हो जाएगा, देखो अब आएगा seven divided by two eighth item, ठीक है। अब सेवन को अगर टू से डिवाइड करें थ्री पॉइंट फिफ्थ आइटम, अब भाई साढ़े तीन इसमें से कौन सी वैल्यू ले, तीन भी नहीं है चार भी नहीं है, बीच की वैल्यू, तो इसे हम अपने आप नहीं लिख देंगे छः और सात के बीच का नंबर ये होता है, नहीं साढ़े छः होता है, नहीं हमें निकालना है। कैसे निकालना है, थ्री यानी कि थर्ड नंबर लेना है, थ्री पॉइंट फिफ्थ आइटम बोले ना, तो थर्ड आइटम आपको लेनी है, ठीक है। थर्ड आइटम हमें क्या गिवन है गाइस, सिक्स गिवन है, और उसके नेक्स्ट बिग टर्म तो थ्री पॉइंट फाइव है ना, तो यानी कि उसके बड़ा नंबर कौन सा है, सात, सात लिया और उसको टू से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से ये सॉल्व होगा, ये हो जाएगा थर्टीन डिवाइडेड बाय टू, तो सिक्स पॉइंट फाइव। वैसे भी हमें पता चल रहा था सिक्स पॉइंट फाइव आएगा, बट हमें ये सॉल्व करके दिखाना है, ठीक है। इस तरीके से आप median को बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो। आपकी सीरीज़ अक्सर गाइज इतनी आसान ईजी नहीं आएगी, आपकी सीरीज़ में कुछ टेढ़े मेढ़े नंबर होंगे, तो आपको फॉर्मूला लगाना है। आपका चाहे यहाँ पे देखो, यहाँ पे कुछ भी आ जाए, आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। आपको सीरीज़ को सबसे पहले असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने के बाद गिनना है वो कितने हैं, वो होगा आपका एन। अगर वो कट जाता है आसानी से, यानी कि यहाँ पे अगर ऑड नंबर होगा तो वन करके इवन बन जाएगा, आसानी से टू से कट जाएगा तो आप निकाल सकते हो। लेकिन अगर वो नहीं कटता और आंसर पॉइंट में आता है, अगर आंसर आपका पॉइंट में सेवन पॉइंट फाइव आए, एट पॉइंट फाइव आए, एट पॉइंट फाइव आए तो आपको एट्थ आइटम लेनी है और नाइन्थ आइटम उससे बिग वाली, और उसको टू से डिवाइड करना है, वो आपका आंसर होगा। अगर सेवन आया है तो सेवन प्लस एट्थ आइटम लेनी है और उसको टू से डिवाइड करना है। इस तरीके से आप median बहुत आसानी से निकाल सकते हो। नेक्स्ट वीडियो जो है गाइस उसमें ये क्वेश्चन कराया है विद बेस। अगर समझ आया तो अच्छी बात है, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और नहीं समझ आया तो इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey, पूछ लेना। Thank you.